ओके, सो रिकॉर्डिंग होने स्टार्ट हो गया, right. So hello everyone, myself sandeep rajbhar, और आज का जो हमारा मेन चैप्टर है, मेन टॉपिक है इस वीडियो का, वो है हमारा डेफिनेशन वाला पोर्शन। डेफिनेशन दैट इज़ हमारा सेक्शन टू। किसी भी एक्ट के अंदर सेक्शन वन के अंदर उस एक्ट को कहाँ तक एक्सटेंड किया गया है, वो एक्ट किस किस, अ, कहाँ का एप्लीकेबल नहीं है, वो चीज़ बताया जाता है, या फिर उस एक्ट का नाम क्या होगा ये बताया जाता है इन सेक्शन वन। सेक्शन टू के अंदर हमेशा डेफिनेशन क्लॉज होते हैं। डेफिनेशन के बारे, डेफिनेशन जो भी रहता है वो सब कुछ रहता है। अब सवाल आता है कि भैया डेफिनेशन पढ़ने का ज़रूरत क्या है, डेफिनेशन क्यों जाने हम। देखो डेफिनेशन अगर नहीं पता हो ना तो तुम कंपनी एक्ट पूरा पढ़ लो, लेकिन बिना डेफिनेशन जाने तुम कंपनी एक्ट के बारे में कुछ नहीं जान पाओगे। रीज़न, कहीं पे लिखा है मान लो public company, you know the public company का मतलब, but what is the actual definition. Means जब काम करने गए तुमको यही नहीं कंफर्म कर पाओ कि हमारी कंपनी Public है या नहीं है, हमारी कंपनी Private है या Public है। ये जो कन्फ्यूज़न होगा ना, ये कन्फ्यूज़न कहाँ से दूर होगा, ये कन्फ्यूज़न दूर होगा, अ, डेफिनेशन क्लॉज से। तो जो जो भी, एक मिनट, जो भी वर्ड यूज़ किए गए हैं, जो भी वर्ड यूज़ किए गए हैं इस पूरे के पूरे एक्ट के अंदर, उन सभी वर्ड्स को एक प्रो-, एक जगह पे एक्सप्लेन कर दिया जाता है कि वो चीज़ है क्या, उसका लाइक एवरेज प्रॉस्पेक्टर कहीं यूज़ किया गया है प्रॉस्पेक्टस वाले चैप्टर में। ना व्हाट इज एवरेज प्रॉस्पेक्टस, इसके बारे में कहाँ डिफाइन किया रहेगा, प्रॉस्पेक्टस डेफिनेशन के अंदर। क्लियर। और सबसे बड़ी बात, डेफिनेशन ए बी जो अल्फ़ाबेटिकल सेट रहता है, ए पहले बी बाद में C D E F G H ऐसे सेट रहता है, तो आपको खोजने में काफ़ी आसानी होगी। प्रमोटर के बारे में क्या है तो प्रमोटर के बारे में जाना तो टू सबसेक्शन सिक्सटी नाइन के अंदर चले जाओ, राइट। तो ऐसे करके हम लोग डेफिनेशन का यूज़ करते हैं। जहाँ पे भी डेफिनेशन के बारे में जाना है, हम लोग डेफिनेशन क्लॉज, मतलब कोई चीज़ के बारे में जाना है वो हम डेफिनेशन क्लॉज में देखते हैं। अगर डेफिनेशन क्लॉज में उसका मतलब नहीं मिले तब हम लोग सोचते हैं कि तब उसके बारे में देखना होगा कि और कहाँ उसका क्या मतलब बनता है क्या नहीं, तब उसके बारे में इंटरप्रिटेशन का अलग नॉलेज जरूरत पड़ता है। अदरवाइज नॉर्मली हर एक चीज़ के बारे में आपको डेफिनेशन के अंदर बातें मिल जाएगी। क्लियर है यहाँ तक? अब तो डेफिनेशन के बारे में समझ में आ गया क्या, क्यों इंपॉर्टेंस है, क्यों पढ़ना है इसको। डेफिनेशन अगर आपको नहीं पता है तो आपको अस्त्र के नाम पता है लेकिन उसको चलाने का तरीका नहीं मालूम है। ठीक है, समझ गया। इजी एग्जाम्पल, अब इससे इजी नहीं हो सकता यार। चलो डेफिनेशन दैट इज हमारा सेक्शन टू के अंदर पूरा का पूरा डेफिनेशन होगा। बाकी जितना दिख रहा है ना ये सारा सब सेक्शन बोलते हैं इसको। ठीक है, okay, two sub section one, two sub section two, two sub section three, ये जो ब्रैकेट में आता है ना फर्स्ट ब्रैकेट के अंदर, इसको बोलते हैं हम लोग सब सेक्शन। ओके, इसके बाद अगर और कुछ रहता है उसको बोलते हैं क्लॉज। इसके बाद और कुछ रहता है तो उसको बोलते हैं sub clause. Okay, section, sub section, clause, sub clause. Okay, मान लो दिया है सेक्शन टू, ब्रैकेट में दिया है वन मतलब सब सेक्शन वन, फिर दिया है ब्रैकेट में वन मतलब क्लॉज वन, फिर दिया है ब्रैकेट में ए मतलब clause B, sub clause A या फिर बी जो भी है। ठीक है, आ जाओ। एब्रिज प्रॉस्पेक्टस, देखो यहाँ पे सारा डेफिनेशन पढ़ने का जरूरत नहीं है, बिल्कुल डरने का जरूरत नहीं कि भैया इतना सारा डेफिनेशन कैसे याद होगा, नहीं जरूरत है, सारा डेफिनेशन जानने का जरूरत ही नहीं है। कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है सिर्फ वही जानने का जरूरत है, ठीक है, और वो मैं बताते हुए चल रहा हूँ, वो सारा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन यहाँ पे आपका कवर हो जाएगा। एब्रिज प्रॉस्पेक्टस का क्या मतलब होता है, देखो abridged prospectus, abridged prospectus means a memorandum containing salient feature of the prospectus as may be specified by the sebi LODR. Abridged prospectus के अंदर क्या होता है ना, पूरा तुम्हारा जो मेन प्रॉस्पेक्टर है उसका एक छोटा सा समअप रहता है, पूरा डिटेल रहता है, मतलब मेन सारे कंटेंट रहेंगे उसके अंदर। छोटा डिटेल का मतलब बिल्कुल ये मत समझ लेना कि वहाँ पे कुछ छोटा मोटा थोड़ा मोटा information रहता है, नहीं, सारा इंपॉर्टेंट जो मटेरियल information है ना वो सारा बात रहता है। अब मटेरियल information का मतलब, मटेरियल information मतलब जो सारी बड़ी बातें, जो सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं, वो सारी बातें आपको यहाँ पे मिलनी फिक्स है, ठीक है। Next is our accounting standard. अब ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, अब अगर आप अकाउंट्स वाले हैं तो आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड याद आ रहा होगा, सीए वाले हैं तो। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हमारा सेक्शन 133 एक आता है COMPANIES ACT के अंदर, जिसको हम लोग बोलते हैं इंड एएस। देख लो, ये लिखो सेक्शन 133 जो हमारा कम, जो इंडिया का एएस है, इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, ये है, ये सेक्शन 133 के अंदर बताया जाता है। एंड यहाँ पे बहुत कुछ एक्सप्लेन किया गया है कि आपको इंड एएस एक्सेप्ट करना होगा, इसका टाइमिंग बताया गया है कब इंड एएस एक्सेप्ट एप्लीकेबल हो जाएगा आपके ऊपर। तो बहुत सारे टाइमिंग है वो हम लोग सेक्शन 138 में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, आई थिंक वीडियो ऑलरेडी अपलोड है यूट्यूब पे। अब मेरे को ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है कि कौन सा वीडियो बाकी है, मतलब COMPANIES ACT का। आई थिंक मैंने सारा ही वीडियो डाल दिया है फ्रॉम बिगनिंग टू लास्ट, ठीक है। शायद एक डिवेंचर का वीडियो बाकी होगा बस, और बाकी तो ईजीएम का वीडियो डाला हुआ है, डिविडेंड का वीडियो डाला है, बुक्स ऑफ अकाउंट का वीडियो डाला हुआ है, इधर आपका बोर्ड से रिलेटेड सारा वीडियो डाला हुआ है, अ, ये क्या बोलते हैं इसको, ड-, ड-, बोर्ड मीटिंग से रिलेटेड सारा वीडियो डला हुआ है, पावर के ऊपर सारा वीडियो डला हुआ है, जो हाई फाई टॉपिक आता है 184 टू 188 उसका वीडियो डला हुआ है, अ, मैनेजर रेमुनरेशन का भी वीडियो डला हुआ है, राइट। मतलब मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ बाकी है, आई थिंक सारा का सारा वीडियो डा-, डाल ही दिया हूँ। एक दो, दो चार दस सेक्शन बाकी होगा, वो भी मैं धीरे धीरे करके डाल दूँगा यार, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि नहीं डालने वाला, सब कुछ मिल जाएगा इस चैनल के ऊपर। ये synopsis है ना, हर चीज़ आपको यहाँ पे मिलने वाली है कॉर्पोरेट से रिलेटेड। नेक्स्ट, अब ऑल्टर वगैरह छोड़ दीजिए, appellate tribunal. Appellate tribunal is important point. Appellate tribunal के अंदर ना हमारा कौन होता है, national company law appellate tribunal, N C L A T, नेकलैट बोलते हैं इसको, national company law appellate tribunal. हम लोग का एन सी एल टी भी होता है, जिसको हम लोग अपीलेट ट्राइब्यूनल, जो हमारा मेन जुरिडिक्शन, जिसके पास हम लोग सबसे फर्स्ट टाइम जो केस लेके जाते हैं ना, उसको बोलते हैं हम लोग एन सी एल टी। वो हमारा एन सी एल टी बना है सेक्शन 408 के अंदर, और एन सी एल ए टी बना है हमारा सेक्शन 410 के अंदर, बस, ठीक है। और अपील करने का, अ-, अगर इजी एग्जांपल में बोलूँ, कभी अपीलेट ट्राइब्यूनल के बारे में नहीं सुना है तो इजी एग्जांपल में बोलना ये बेटर होगा कि आपने कभी भी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट सुना है, या फिर और छोटा आ जाओ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और हाई कोर्ट के बारे में सुना है, तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास सबसे पहले आप जाते हो कोई भी केस लेके, राइट, या फिर सेशन कोर्ट के पास सबसे पहले कोर्ट जाते हो, वहाँ से अपील करके जाते हो ना वहाँ पे हाई कोर्ट, तो वही चीज़ यहाँ पे भी है। एन सी एल टी के पास सबसे पहले जाएँगे, वहाँ से अगर आपके फेवर में डिसीजन नहीं आ रहा है और अपील करना है तो आप अपील कर सकते हो N C L A T. N C L A T national company law appellate tribunal एक तरह से हाई कोर्ट ही है, क्योंकि वहाँ पे अगर केस चला गया तो एन सी एल ए टी से अब सीधा आप सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, किसी और हाई कोर्ट जाने का जरूरत नहीं है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो एन सी एल ए टी के पास सारे हाई कोर्ट के पावर्स ऑटोमेटिक आ चुके हैं। Okay, next associate company, this is the one of the most important definition, क्योंकि ये आपका प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत काम आने वाला है। एसोसिएट कंपनी क्योंकि क्यों काम आने वाला है, मान लो आपकी कंपनी किसी कंपनी में होल्डिंग बढ़ाना स्टार्ट कर दी, ठीक है, बहुत ज़्यादा होल्डिंग करते गई, होल्डिंग करते गई और थर्टी परसेंट के आसपास होल्डिंग पहुंच गया। अब जैसे ही थर्टी परसेंट के आसपास होल्डिंग पहुंच गया, अब तो सोचोगे कि कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन भैया वो आपकी एसोसिएट कंपनी बन गई है। अब उस कंपनी का भी बुक्स चाहे तो हमारा ऑडिटर चेक कर सकता है, बहुत सारे उस कंपनी के ऊपर Compliance आ जाएंगे जो उसको करना पड़ेगा, मतलब मेंटेन करना पड़ेगा हमारे हिसाब से, ठीक है। ये हो गया एसोसिएट कंपनी। अब एसोसिएट कंपनी का मतलब क्या होता है, which other company has significant influence. What is significant influence? Significant influence का मतलब तुम, हम क्या कर सकते हैं, तुम्हारे कंपनी के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को अपॉइंट कर सकते हैं, हम तुम्हारे कंपनी को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो, और twenty percent basically significant influence का मतलब हम तुम्हारे कंपनी का ट्वेंटी परसेंट, कितना, ट्वेंटी परसेंट शेयर कैपिटल को कंट्रोल करके रखे हुए हैं। दैट इज हमारा मेन हो गया सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। मेन देखो सब्सिडरी का मतलब क्या होता है, हम जो चाहे वही करेंगे, क्योंकि हमारे पास कितना स्टेक है, मिनिमम फिफ्टी वन परसेंट स्टेक। अभी हम लोग डेफिनेशन पढ़ेंगे। सब्सिडरी का मतलब हो गया मिनिमम फिफ्टी वन परसेंट स्टेक अगर हम तुम्हारे कंपनी में ले लेते हैं, मिनिमम इक्यावन परसेंट शेयर अगर आपका खरीद लेते हैं हम, तो हम आपके बन जाएंगे होल्डिंग कंपनी, आप हमारे हो जाओगे सब्सिडरी कंपनी, क्योंकि आपका ज़्यादा शेयर मेरे पास है। कौन बड़ा, हम बड़े, तो हम कौन हो गए, होल्डिंग, तुम कौन हो गए, सब्सिडरी, ठीक है। एच पहले आता है ना एबीसीडी के अंदर, तो एच पहले आता है मतलब एच बड़ा हो गया, एस लास्ट में आता है तो लास्ट एस छोटा हो गया, सिंपल। तो होल्डिंग बड़ा, सब्सिडरी छोटा। होल्डिंग कौन हो गया, जिसके पास फिफ्टी वन परसेंट से ज़्यादा शेयर होल्डर शेयर होल्डिंग हो गया, वो होल्डिंग कंपनी बन जाता है। और जो दूसरा वाला है उसको हम लोग बोलते हैं सब्सिडरी कंपनी, ठीक है। अब एक गंदा सा दिमाग में ख्याल आएगा तो सर प्रमोटर को भी होल्डर बोल, होल्डिंग वाली बोल सकते हैं क्या? नहीं बोल सकते, क्योंकि प्रमोटर एक्चुअली क्या होता है, उनका एग्जैक्ट नाम दिया हुआ है प्रमोटर का मतलब ही जो कंपनी को बना रहा है जिसके पास फिफ्टी वन परसेंट ज़्यादा स्टेक है। बट यहाँ पे कंपनी के कॉन्टेक्स्ट में बात हो रहा है, एक कंपनी है यहाँ पे दूसरी कंपनी है, दो कंपनियों में आपस में ए कंपनी ये बी कंपनी, ए कंपनी के पास ना इस बी कंपनी का फिफ्टी वन परसेंट स्टेक ये खा गया, तो जब ज़्यादा स्टेक खा गया है मतलब इसका फिफ्टी वन परसेंट स्टेक खाने का मतलब क्या, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास कर सकते हैं, स्पेशल रेजोल्यूशन, कोई भी वोट कर सक करके उस चीज़ को पास करवा सकता है, राइट। इसीलिए बोलते हैं उसको सब्सिडरी कंपनी। तो एसोसिएट का मतलब क्या है, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस का मतलब हम आपका पूरा चीज़ नहीं कर देंगे, लेकिन बहुत बड़ा पार्ट को इफेक्ट कर सकते हैं। अब किसी कंपनी का तुम बीस परसेंट शेयर होल्ड करके बैठोगे तो उसका कितना बड़ा इशू कर सकते हो, कोई भी रेजोल्यूशन पास या फेल में तुम्हारा बहुत बड़ा हाथ हो सकता है, है ना। सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस हो गया, मतलब यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट अगर आप होल्ड कर ले रहे हो तो आप उसके एसोसिएट कंपनी, वो आपका एसोसिएट कंपनी बन जाएगा, आप तो हमेशा उसके होल्डिंग रहोगे। हम बड़े वाले हैं ना तो हम हमेशा होल्डिंग रहेंगे, आप हमसे छोटे वाले हो, आपका बीस परसेंट हम खा गए हैं, जैसे हम खा गए ना तो हम आपके होल्डिंग बन गए, आप हमारे एसोसिएट बन गए, ओके।
नाउ एक अगर अच्छा डेफिनेशन यहाँ पे दिया जाए, यहाँ पे देखो सिग्निफिकेंट का मतलब भी दिया गया है, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस में कंट्रोल करे एटलीस्ट 20% ऑफ टोटल वोटिंग पावर, ठीक है, और कंट्रोल बिजनेस डिसीजन। अब बिजनेस डिसीजन को कैसे कंट्रोल करेंगे? हम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को अपॉइंट कर सकते हैं, हम अपने मन के डायरेक्टर को अपॉइंट करवा रहे हैं, दैट इज हमारा पावर है, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस करवा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, एसोसिएट कंपनी का अगर एग्जैक्ट डेफिनेशन बोला जाए जो कि एकदम परफेक्ट सेट करे तो वो ऐसे बोला जा सकता है, एसोसिएट कंपनी का मतलब वो कंपनी जिसका 20% से ज़्यादा स्टॉक है लेकिन 50% से कम, 20% से ज़्यादा 50% से कम अगर हम कंट्रोल कर लेते हैं then it is called associate company, क्योंकि 51% जैसे ही एक्सीड करता है it become subsidiary company. Cool, एक बार फिर से बोलूँगा, ध्यान से सुनिएगा। कितना से कितना बोला है मैंने? मैंने बोला है कि 20% से ज़्यादा और 50% से कम एसोसिएट माना जाएगा। 51% से ज़्यादा खा लिया आप, 51% से ज़्यादा खा गए आप उसका, अब वो बन जाएगा आपका सब्सिडरी, ठीक है। एक सेकंड थोड़ा सा पॉज करना होगा मेरे। ओके, सो अगेन स्टार्ट हो गया। सो एसोसिएट कंपनी का डेफिनेशन मैंने बताया। एसोसिएट कंपनी का एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या होता है? 21% से ज़्यादा, 20% से ज़्यादा खा रहा हूँ, कितना से कम? 51% से कम, तो एसोसिएट। अगर 51 से जैसे ही ज़्यादा हो गया वो हो गया हमारा सब्सिडरी कंपनी। अब अगर 100% खा लिए तो मतलब एक Private कंपनी है जिसका हम 100% शेयर होल्ड करते हैं, देन हम कौन हो जाएँगे? हम बन जाएँगे उसके 100%, अ, सब्सिडरी मतलब होल्डिंग कंपनी, ठीक है। वो मेरा होली ऑन सब्सिडरी बन जाता है, होली ओन्ड सब्सिडरी बन जाता है, ठीक है। Now next point of attack is joint venture. What is joint venture का मतलब? अब देखो, अगर आपने कभी न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ा होगा तो देखा होगा कि गवर्नमेंट बहुत सारे जॉइंट वेंचर में पार्टिसिपेट करती है। व्हाट इज जॉइंट वेंचर? दो या दो से ज़्यादा कंपनियाँ क्या करती है ना, आपस में एक साथ मिलती है किसी एक प्रोजेक्ट के लिए, एग्रीमेंट करते हैं वो। हो सकता है वो शेयर के थ्रू एग्रीमेंट करे, पैसे के थ्रू, कैश के थ्रू एग्रीमेंट करे, जैसे भी एग्रीमेंट करती है। मान लो मेरी एक कंपनी है रिलायंस लिमिटेड, एग्जाम्पल है, वो वाली रिलायंस नहीं है, मेरी एक कंपनी है रिलायंस लिमिटेड और एक दूसरी की कंपनी है टाटा, ओके। अब रिलायंस और टाटा चाहता है ना कि मिल के एक पेट्रोल का बिजनेस स्टार्ट करे, क्योंकि हमारे यहाँ पे पेट्रोल का दाम बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। तो हम लोग क्या करिए, हम थोड़े पैसे निकाले, वो थोड़ा पैसा निकाले, एक तरह का पार्टनरशिप है, दोनों जन पैसा मिला के एक वेंचर स्टार्ट किए, एक, एक काम स्टार्ट किए। बट इसका ना टाइम फिक्स होता है, मैक्सिमम टाइम इतने साल तक के लिए हम लोग जॉइंट वेंचर में रहेंगे, इतने साल तक हमारा ट्रांजिशन होगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, एंड फिर ये फिनिश हो जाता है। दैट इज हमारा जॉइंट वेंचर। एक तरह का ये पार्टनरशिप है, बट ये जॉइंट वेंचर दो कंपनियों के बीच में होता है। अब कंपनियों के बीच में होगा तो पार्टनरशिप तो बोल नहीं सकते, क्योंकि फिर पार्टनरशिप एक्ट लग जाएगा और पार्टनरशिप एक्ट में COMPANIES ACT के बारे में कुछ बोला नहीं गया है। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे डिफाइन किया गया कि भैया दो लोग जब पार्टनरशिप टाइप काम कर रहे हैं ना, it's called joint venture, okay.
ऑडिटिंग स्टैंडर्ड कोई खास पॉइंट नहीं है। Authorised capital is important point. Authorised capital या फिर नॉमिनल कैपिटल जो बोलते हैं, ऑथोराइज्ड कैपिटल का मतलब होता है वो उतना शेयर्स जितना आप चाहें तो पैसा उठा सकते हैं, मतलब म-, ले सकते हैं पैसा। ओके, मतलब ऑथोराइज्ड कैपिटल का मतलब अगर मेरी कंपनी के पास एक लाख शेयर लेने के पावर्स हैं, ऑथोराइज हैं, ठीक है, तो एक लाख शेयर ऑथोराइज होने के बावजूद, ओके, मैंने सिर्फ और सिर्फ नब्बे हज़ार शेयर ही परचेज, मतलब शेयर के पैसे लिए, शेयर, अ, सब्सक्राइब करवाया है, दस हज़ार अभी भी बाकी है ना, ये दस हज़ार चाहूँ तो मैं जब भी चाहूँगा तब उसको मैं ले मंगवा सकता हूँ, दस हज़ार मेरे मन के ऊपर है। लेकिन एक बार एक लाख शेयर हो गया ना तो उसके ऊपर नहीं जा सकते आप। उसके ऊपर जाने के लिए फिर हमको आर्टिकल को चेंज करना पड़ेगा, मेमोरेंडम को मतलब अपना रेजोल्यूशन बदल के रेजोल्यूशन से इसको चेंज करना पड़ेगा, दैट इज हमारा अपना ऑथोराइज कैपिटल का लिमिट इंक्रीज करना पड़ेगा, जो कि एक लाख से इंक्रीज करने के लिए special resolution in general meeting लगता है, ठीक है। और फिर एस आर पास करने के बाद एम जी टी फोर्टीन भी फाइल करना पड़ेगा, वो थोड़ा सा टफ हो जाएगा आपके लिए। अब एक चीज़, अगर मान लो हमने, हम्म, विंडो और क्या है, अगर मान लो मैंने क्या किया है, आ, हमने एक लाख शेयर्स खाली, हम्म, हमारे पास ऑथोराइज्ड है, ठीक है, हमने नब्बे हज़ार शेयर्स मंगवा लिए, तो बचा कितना है, दस हज़ार शेयर्स बाकी है। ये जो दस हज़ार शेयर है ना, ये टेन थाउजेंड शेयर्स, सॉरी, ये टेन थाउजेंड शेयर इज कॉल्ड हमारा कैपिटल रिजर्व, एक तरह का हमारा कैपिटल, कैपिटल हमारा रिजर्व रह गया है ना। ओके, नेक्स्ट आता है हमारा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। अब ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का कोई डेफिनेशन नहीं है, बॉडी कॉर्पोरेट कोई डेफिनेशन का आपका नहीं है। Books of account, books of account का मतलब देखो, बुक्स ऑफ अकाउंट को भी डिफाइन किया गया। कैसे डिफाइन किया गया? All sum of money received and expenditure, मतलब हमारा जो पीएल आता है, ठीक है, all sales and purchase of goods and services by the company, sale and purchase का डिटेल, एसेट्स एंड लाइबिलिटी का डिटेल जो कि अपना, अपना बैलेंस शीट होता है हमारा, ठीक है, the item of cost as may prescribe under section 148। अब ये 148 ना सभी कंपनी के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होता, ये कॉस्ट अकाउंट, कॉस्ट ऑडिटर वाला सेक्शन आता है। ये बहुत बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों को बिलोंग करता है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों को, ठीक है, उनके बारे में कभी और डिस्कस करेंगे। बहुत हाई फाई कंपनियां होती हैं। इसके अलावा और एक चीज़ आता है हमारा, नहीं ये फिनांस स्टेटमेंट के अंदर आएगा, चलो यहाँ तक ही है। नेक्स्ट, कॉल्ड अप कैपिटल का मतलब जितना पोर्शन को हमने मंगवाया है, कॉल बोला है कि हमने एक लाख शेयर्स तो सब्सक्राइब करने के पावर है हमारे पास, हमने नब्बे हज़ार शेयर्स ही मंगवाया है, तो ये जो दस हज़ार नहीं मंगवाया, मतलब ये नब्बे हज़ार जो शेयर मंगवाया है ना, यही नब्बे हज़ार share is called called up capital, जितना हमने मंगवा लिया है, ठीक है।
अब चार्टर्ड अकाउंटेंट को डिफाइन किया है, जो सी ए है चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट के हिसाब से, जो सी ए का सारा एग्जाम पास कर चुका है, ट्रेनिंग ले चुका है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वो हमारा सी ए कहला जाएगा, ठीक है। CEO, Chief Executive Officer, means an officer of a company who has been designated by such by it. CEO बनने के लिए कोई स्पेसिफिक आपको नॉलेज, कोई स्पेसिफिक डिग्री की ज़रूरत नहीं है, अब कोई भी बन सकता है जिसको कंपनी बनाती है, इस कॉल्ड, वो बन जाएगा सीईओ, राइट। कोई नॉलेज का ज़रूरत नहीं है, ऐसा नहीं है कि आप अगर सीए हो या फिर सीएस हो तभी सीईओ बनोगे, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है। आप दस पास हो फिर भी सीईओ बन सकते हो अगर आपको आपकी कंपनी बनाती है। बेसिक सी बात है, अगर आपकी कंपनी है तो आप ही सीईओ हो गए ऑब्वियसली है, okay. CFO, Chief Finance Officer, means a person appointed as a CFO. एक पर्सन जो अपॉइंट हो रहा है Chief Finance Officer is called CFO. CFO का बेसिकली बनता कौन है? नॉर्मली सीए या फिर सीएमए वाले बनते हैं, क्योंकि अकाउंट्स का सारा काम वो देखते हैं। Okay, next, company limited by guarantee, ये एक अच्छा डेफिनेशन है। Company limited by guarantee means a company having the liability to its member limited by memorandum to such amount as the member may respectively undertake to contribute asset of the company in the event of wind up. अब जैसे ही company limited by guarantee word मिलता है ना, तो हम लोग सोचते हैं कि क्या गारंटी दिया होगा। देखो गारंटी का मतलब है ना कि कम जो मेंबर्स बन रहे हैं ना, वो कुछ ना कुछ गारंटी देंगे कि जब कंपनी वाइंड अप में जाएगी तब हम इतना रुपया देने के लिए गारंटी लेते हैं, गारंटी लेते हैं, ठीक है, इतना हम लोग, अ, डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए एग्री करते हैं, ठीक है। दैट इज़ हमारा एग्रीमेंट जो हमारा, अ, कंपनी लिमिटेड बाई गारंटी होती है। कंपनी लिमिटेड बाई शेयर, अब कंपनी लिमिटेड बाई शेयर मतलब कंपनी का जो मेमोरेंडम है उसके अंदर शेयर्स लिखे हुए हैं कि इतने शेयर्स के लिए ऑथोराइज्ड है भैया, इतने शेयर आप ले सकते हो एक्सेट्रा, ठीक है। कंपनी सेक्रेटरी का मतलब जो C S I C S I के एक्ट के हिसाब से बना है, वो फाउंडेशन क्लियर किया, अब C S C E T हो गया है, सेट हो गया है, उसके अलावा एग्जीक्यूटिव पास कर चुका है, ट्रेनिंग कर चुका है, सी एस प्रोफेशनल पास कर चुका है, उसको मेंबरशिप वगैरह मिल चुका है या फिर प्रैक्टिस जो भी कर रहा है वो, उसके बाद ही जाके वो कंपनी सेक्रेटरी बन पाएगा, ठीक है। प्रैक्टिस का मतलब जिसके पास सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस है, प्रैक्टिस का सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस, तभी आप company secretary, secretary in practice कहे, कहे जाओगे, ओके। कंट्रोल बहुत जगह जगह वर्ड आता है कंट्रोल, इस कंट्रोल का मतलब क्या है? देखो कंट्रोल का डायरेक्टली मतलब बोला जा रहा है कि यहाँ पे आपको मेजॉरिटी ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करने से बोला जाएगा, क्योंकि डेफ COMPANIES ACT के अंदर बहुत जगह ऐसे आता है कि अगर कोई भी इंसान कंपनी का कंट्रोल हासिल कर रहा है तो उसके ऊपर ये, ये बात आएगा। कंट्रोल कैसे हासिल कर रहा है, कैसे कंट्रोल करेंगे हम कंपनी को? कंपनी को कंट्रोल करने का मतलब है उसके मेजॉरिटी ऑफ डायरेक्टर को हम अपॉइंट कर सकते हैं, मेजॉरिटी ऑफ डायरेक्टर। अब अगर हम कंपनी का डायरेक्टर अपने हिसाब से बैठाएँगे तो वो डिसीजन मेरे हिसाब से लेगा, जो हम बोलेंगे कि ये रेजोल्यूशन पास कराओ वो रेजोल्यूशन पास करवा देगा, बोलेंगे ये रेजोल्यूशन मत पास कराओ नहीं पास करवाएगा, तो जो भी होगा मेरे मन के मुताबिक होगा। दैट इज़ हमारा कंट्रोल, मेरे कंट्रोल में है, ठीक है। डायरेक्टर को हम अपॉइंट करने का पावर रखते हैं।
या फिर मैनेजमेंट को हम अपने हिसाब से फ्लक्चुएट कर सकते हैं, जो भी चाहे जो भी एग्रीमेंट है उसको हम अपने हिसाब से ऊपर नीचे करवा सकते हैं, कंट्रोल है, ठीक है। कॉस्ट अकाउंटेंट का भी सेम है, जो सीएमए का एग्जाम पास कर चुका है, इसको कॉस्ट अकाउंटेंट। अब basically high court and district court के पास जुरिडिक्शन नहीं गया है, अब जो भी जुरिडिक्शन है वो एनसीएलएटी के पास है या फिर स्पेशल कोर्ट बनाया जाता है। स्पेशल कोर्ट के पास सारा जुरिडिक्शन दे दिया गया है company law से रिलेटेड। अगर वो क्रिमिनल मैटर है तो भी स्पेशल कोर्ट में ही जाएगा, और सिविल मैटर है तो एनसीएलटी के पास लेके जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देखो स्पेशल कोर्ट बनाया गया 435 के अंदर, जो कि सारा कुछ अब 435 के अंदर ही जाता है। अब इस 435 के अंदर थोड़ा डेफिनेशन एक्सट्रैक्ट किया जाएगा, जो कि आई डोंट थिंक कि डेफिनेशन लेवल का चीज़ है, बट ये थोड़ा एक्स एडवांस लेवल का चीज़ आता है। फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट कौन होता है वो बताना थोड़ा मुश्किल है अभी यहाँ पे, आपको समझ में भी नहीं आने वाला। डिपॉजिट्स, ये डिपॉजिट का एक सेक्शन आता है, ओके, वहाँ पे एग्जम्प्टेड डिपॉजिट के बारे में बहुत कुछ बताया जाएगा कि कौन सा डिपॉजिट एग्जम्प्टेड है, बट व्हाट इज डिपॉजिट, सबसे पहला तो सवाल ये आएगा ना, डिपॉजिट है क्या। जब ये पता होगा तब तो जानेंगे कि कौन कौन सा एग्जम्प्टेड है। हमको ये मालूम है कि अगर किसी भी चीज़ पे गारंटी है उस पर वो डिपॉजिट नहीं माना जाएगा, बैंक पैसा दे रहा है गारंटी लेके तो वो डिपॉजिट नहीं माना जाएगा, गवर्नमेंट दिया है वो डिपॉजिट नहीं माना जाएगा, चलो मान लिया, लेकिन डिपॉजिट होता क्या है? Deposit include any receipt of money, कोई भी तरीके से अगर आपको पैसा मिल रहा है by way of deposit, loan in any other form by the company, but does not include such category of amount as may prescribe by Reserve Bank of India. Deposit का मतलब क्या है? वो सारा पैसा जो भी आपको मिला वो सब डिपॉजिट रहेगा, जो आरबीआई एग्जेम्प्ट कर देता है उसको छोड़ के। अब ये आरबीआई अपने वेबसाइट पर डाल के रखा है कौन कौन सा डिपॉजिट एग्जेम्प्टेड डिपॉजिट के अंदर माने जाएँगे, ठीक है। अब डिपॉजिट अलग है, डिपॉजिटरी अलग होता है। अब डिपॉजिट और डिपॉजिटरी में कंफ्यूज मत हो जाना। डिपॉजिटरी हमारा एनएसडीएल और सीडीएसएल है, ठीक है, जो हमारा डीमैट अकाउंट को मेंटेन करते हैं ना, वो हमारे डिपॉजिटरी है। उसके अंदर जो लोग काम करते हैं ना, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट कहे जाते हैं वो लोग, ठीक है। डिविडेंड का मतलब क्या है? डिविडेंड इंक्लूड इंटरिम डिविडेंड, बस इतना ही डेफिने-, इसका डेफिनेशन आता है। डिविडेंड का मतलब जो कंपनी, अब फाइनल डिविडेंड होता है, एक इंटरिम डिविडेंड होता है। फाइनल डिविडेंड का मतलब क्या हो गया, जो आप कब दे रहे हो, अपने ईजीएम में दे रहे हो, वो हमारा होता है फाइनल डिविडेंड। क्योंकि एजीएम के बाद हम कभी भी ये एज्यूम नहीं कर सकते कि आप आगे कोई भी मीटिंग में पिछले साल का डिविडेंड दोगे। अगर अपने एजीएम के बाद भी आप कोई डिविडेंड दे रहे हो तो वो डिविडेंड दे सकते हो, बट इंटरिम डिविडेंड होगा for next year. Previous year के लिए आप डिविडेंड नहीं दे सकते हो। जो भी डिविडेंड देना है प्रीवियस ईयर का वो सिर्फ और सिर्फ आप एजीएम में दे सकते हो, बात खत्म, क्लियर। एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन, इसके ऊपर भी हम लोग एक पूरा का पूरा सेक्शन ही है काम का, वो भी वीडियो अपलोड है। Employee stock option means option given to the director, officer और एम्प्लॉय ऑफ द कंपनी और द होल्डिंग कंपनी, सब्सिडरी कंपनी। हम अपने ही होल्डिंग और सब्सिडरी के लोगों को दे रहे हैं ये ऑप्शन की, इन विच जहाँ पे हमारे लोग काम करें बेसिकली, ठीक है। राइट टू परचेज और subscribe the shares of a company at a future date at pre determined price. Stock option, employ stock option, ठीक है। स्टॉक ऑप्शन का मतलब हम उनको ऑप्शन देते हैं कि आप हमारे शेयर्स को परचेस कर सकते हो, आज मत करो, फ्यूचर डेट पे परचेस करो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। दैट इज़ हमारा एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन। ये हम लोग बेसिकली करवाते क्यों है, ताकि हम लोग एम्प्लॉय को अपने पास होल्ड करके रख सकें। एम्प्लॉय आया दो दिन काम किया भग जाएगा, तो इससे क्या हो रहा है ना, फिर हम उसको अब बुलाने का खर्चा, वो हमारे यहाँ काम किया, कुछ गलत किया होगा, तो ये सब चीज़ का जो टेंशन है ना नहीं रहेगा कि आएगा फिर भाग जाएगा। वो आएगा तो चुपचाप प-, ब-, बैठ के रह जाएगा, क्योंकि हम लोग स्टॉक ऑप्शन दे रहे हैं ना, वो इसी लालच से रह जाएगा। ओके, अब एक्सपर्ट का मतलब बहुत जगह बोला गया है कि does not exclude any expert. Expert का मतलब जो C A, C S, C M A हो सकते हैं, या फिर वो किसी कोई एडवोकेट हो सकता है, सो वो लोग एक्सपर्ट माने जाते हैं, ठीक है। फिनेंशियल स्टेटमेंट, अब फिनेंशियल स्टेटमेंट का डेफिनेशन देख लो, ये पूरा है। फिनेंशियल स्टेटमेंट का अंदर balance sheet at the end of the year, balance sheet आ गया हमारा। अब पी एल और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आ गया हमारा पूरा। कैश फ्लो स्टेटमेंट आ गया, बट कैश फ्लो स्टेटमेंट का के लिए कुछ एक्सेप्शंस भी है। दैट इज़ हमारा अगर कोई स्मॉल कंपनी है, ठीक है, डॉर्मेंट कंपनी है, इन कंपनियों के लिए एक्सेप्शन हो जाता है, ठीक है। Statement of change in equity if applicable, statement of change in equity हम लोग डालते हैं, बट हमेशा एप्लीकेबल नहीं होता, ठीक है। Explanatory statement is a part of financial statement. अब एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट अगर आपने बैलेंस शीट कभी बनाया होगा तो आपको पता होगा कि एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट कितना इंपॉर्टेंट है। फिनेंशियल ईयर का मतलब क्या होता है? फिनेंशियल ईयर का मतलब होता है जो स्टार्ट होता है फ्रॉम सॉरी एक इकतीस मार्च को ख़त्म होता है, एंड कैलेंडर ईयर एक इकतीस दिसंबर को ख़त्म होता है, ठीक है। इकतीस एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च को हम लोग बोलते हैं फिनेंशियल ईयर। कैलेंडर ईयर क्या होता है फिर? एक जनवरी से लेकर कैलेंडर ईयर एक जनवरी से लेकर इकतीस दिसंबर। अब मान लो कोई कंपनी एक जनवरी को बनी है या फिर उसके बाद बनी है, तो उसका फिनेंस ईयर कब से कब माना जाएगा? उसका फिनेंस ईयर एक जनवरी से इकतीस मार्च ही माना जाएगा। ऐसा नहीं है कि वो फिर एक जनवरी से पूरा अगले साल तक जाएगी। बारह महीना से कम का फिनेंस ईयर हो सकता है, लेकिन बारह महीना से ज़्यादा का फिनेंस ईयर नहीं हो सकता, ठीक है। मान लो उनतीस मार्च को एक कंपनी फॉर्म हो रही है, उनतीस मार्च को फॉर्म हो रही है तो भी इकतीस मार्च को वो अपना बुक बंद करेगा एक बार, फिर से एक मार्च से एक अप्रैल से स्टार्ट करेगा नया नया बुक्स, ठीक है। अब अगर तुम चाहते हो कि तुमको कोई डिफरेंट फाइनेंस स्टैंडर्ड अपनी मानना पड़े, मतलब तुम्हारी कंपनी कोई अलग फिनेंशियल ईयर मानना चाहती है, अलग फिनेंशियल क्यों मानना चाहते हो भाई? क्योंकि तुम एक सब्सिडरी कंपनी हो किसी होल्डिंग कंपनी की, एंड वो जो होल्डिंग कंपनी है वो फॉरेन कंट्री में है। समझ में आया बात? एक फॉरेन कंपनी में मान लो एक इंग्लैंड में एक कंपनी है, ठीक है, पीके लिमिटेड, पीके आई एन सी जो भी यूके की कंपनी है। अब पीके आई एन सी जो है उसकी सब्सिडरी मेरी यहाँ की कंपनी है जी के I N C, G K limited, ठीक है। तो पीके का होल्डिंग कौन करके रखा है? जीके यहाँ वाली।
तो अब ये वाली कंपनी को अपना बैलेंस शीट वगैरह सारा डिटेल उसके पास भेजना पड़ेगा, क्योंकि वो होल्डिंग कंपनी है, सारी information देना पड़ेगा। उसका फिनेंशियल कुछ और चल रहा है तो क्या करना होगा, इसको अपना चेंज करना पड़ेगा, नहीं तो इसको बहुत दिक्कत होना है, अपना हिसाब से बनाओ, फिर वो जब आएगा तब बनाओ। तो ये प्रॉब्लम वो सॉल्व करने के लिए एनसीएलटी के पास जाके बोल सकते हैं कि सर देखो हम तो इस कंपनी की होल्डिंग कंपनी है, हमारे काम करो, हमारे फिनेंशियल को थोड़ा सा आप चेंज करवा दो। एनसीएलटी को अगर लगता है कि कर दो यार इसके बाद तो वो कर देगा, अगर लगता है कि नहीं नहीं फालतू की बात कर रही है तो नहीं करेगा, ठीक है। फॉरेन कंपनी का मतलब क्या होता है, मींस कंपनी और बॉडी कॉर्पोरेट इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया। वो कंपनी जो इंडिया में इनकॉर्पोरेट हुई ही नहीं है, is called foreign company always, ठीक है। Which has a place of business in India whether by itself, भले फॉरेन कंपनी का मतलब क्या है, वो बाहर देश में बनी है, ठीक है, मतलब अमेरिका की एक कंपनी है पी के पी के आई एन सी, वो अमेरिका में बनी है, लेकिन इंडिया में उसका प्लेस ऑफ बिजनेस है, चाहे वो डायरेक्ट हो, अपने एजेंट के थ्रू हो, ऑनलाइन हो, किसी भी तरीके से हो, लेकिन उसका प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में है, ठीक है। या फिर कोई भी बिजनेस एक्टिविटी कर रही है, is called foreign foreign company. अब मान लो हम एक एग्जांपल दें, एक कंपनी है दैट इज़, कोई एग्जाम ले लेते हैं, Z N limited, Z N I N C, ठीक है, अमेरिका की कंपनी है, उसका इंडिया से कोई लेना देना नहीं है। Z N I N C America की कंपनी है, वो अमेरिका में ही बिजनेस करती है, बाकी देशों में करती है, इंडिया में उसका कोई बिजनेस है ही नहीं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली कोई कुछ तरीके से नहीं है। तो वो क्या फॉरेन कंपनी के डेफिनेशन में आएगा? नहीं आएगा। रीज़न, उसका जब तक इंडिया में इफ प्लेस ऑफ बिजनेस ना हो वो फॉरेन कंपनी नहीं बनेगा। अब अजीब सा बात हो रहा है ना, फॉरेन में बना है सर तो आप क्यों बोल रहे हो कि फॉरेन कंपनी नहीं है? क्योंकि फॉरेन में बना है, फॉरेन में इनकॉर्पोरेट हुआ है, मानते बात को, लेकिन इंडिया में उसका प्लेस ऑफ बिजनेस क्या है? क्या यहाँ पे बोला ना, प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में होना चाहिए, इंडिया में वो कोई ना कोई काम कर रहे हो तभी वो फॉरेन कंपनी के डेफिनेशन में आया, और जैसे ही फॉरेन कंपनी के डेफिनेशन में आ गया उसके ऊपर COMPANIES ACT 2013 लग गया, ठीक है। अब खुद बताओ, अगर तुम्हारी कंपनी कोलकाता में काम कर रही है, इंडिया में काम कर रही है, और वो उसका बाहर का कोई बिजनेस है ही नहीं, और अचानक से बाहर देश का भी Compliance लग जाए तो वो करेगी काम? नहीं। सेम चीज़ यहाँ पे भी है। Next, free reserve means reserve which as per last audited balance sheet are available to distribute dividend. जो भी डिविडेंड देने के लिए पैसा बचा होता है ना, उसको हम लोग बोलते हैं फ्री रिजर्व। वो डिविडेंड दे सकते हो, वो दैट इज हमारा फ्री रिजर्व है। बट फ्री रिजर्व के अंदर क्या क्या हम लोग कभी कंसिडर नहीं करेंगे, ये वाले लोगों को, दैट इज हमारा अनरियलाइज्ड गेन। अब अनरियलाइज्ड गेन मतलब वो गेन जो कभी हमको मिला ही नहीं, मतलब मिस्टर ए से हमको पचास हज़ार मिलने वाले थे लेकिन वो कभी हमको दिया ही नहीं, अनरियलाइज्ड गेन, ये हमको मिलने वाले थे तो लेकिन मिला नहीं ना, that is it is not a profit, it is not a free reserve, ठीक है। नोशनल गेन, अब नोशनल गेन का मतलब वो गेन जो हो सकता था लेकिन हुआ नहीं है, मतलब एग्जाम्पल दें तो मान लो मेरा कम, मेरा जो ऑफिस है वो मेरा खुद का परचेस किया हुआ ऑफिस है, ठीक है, मेरे खुद का बहुत पुराना ऑफिस है, ज़मीन खुद का था, तो हमको ऑफिस करने का ज़रूरत नहीं पड़ा। अब हम बोल रहे हैं कि अगर हम ये ज़मीन रेंट पे लेके करते तो हमको पर मंथ पचास हज़ार रुपया रेंट देना पड़ता। अगर है नहीं, अगर हम ये ज़मीन रेंट पर लेते तो हमको पचास हज़ार रुपया हर मंथ देना पड़ता, ठीक है। तो हम क्या बोल रहे हैं, ये पचास हज़ार रुपया मेरा प्रॉफिट है, इसको लिख दो भैया मेरा प्रॉफिट है। क्या ये प्रॉफिट हुआ? नहीं। तो ये जो नॉशनल गेन है ना, जो गेन हुआ ही नहीं है, बट होता अगर ऐसा ऐसा होता तो दैट इज हमारा नोशनल गेन। तो notional gain is not a free reserve. Revaluation of asset, revaluation of asset भी देखोगे तो वही चीज़ है। कैसे? मेरी एक लैंड ऑन बिल्डिंग है, लैंड है, ठीक है, जिसका कीमत आज के डेट पे था दो लाख रुपया, सस्ता ही बता रहा हूँ, दो लाख रुपया, सॉरी पिछले साल दो लाख रुपया था, इस साल बदल के बढ़ के तीन लाख हो गया। पिछले साल मेरे एक ज़मीन था उसका दाम दो लाख था, इस साल उस ज़मीन का दाम तीन लाख हो गया। तो क्या हम अपने बैलेंस शीट में लिख देंगे तीन लाख रुपया, ठीक है, फिर रिजर्व में डाल देते हैं एक लाख रुपया, प्रॉफिट हो गया एक लाख का, मेरा ज़मीन बढ़ गया। अरे ज़मीन बढ़ा है, वो ज़मीन तो है आपके पास ना, पहले ज़मीन बेचो तब तो वो प्रॉफिट आ गया। तो रीवैल्यूएशन ऑफ एसेट, आप एसेट को रीवैल्यू करके प्रॉफिट नहीं दिखा सकते हो, सिंपल सी बात है। और दिखाओगे भी तो वो फ्री रिजर्व नहीं आएगा, उससे आप डिविडेंड नहीं दे रहे हो। ओके, एनी चेंजेस और carrying amount of the asset और liability recognising equity including surplus in profit and loss account. अब जो भी तुम्हारे पीएल में प्रॉफिट बचता है वो भी तुम्हारा फ्री रिजर्व है, जिससे तुम डिविडेंड दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं नहीं है। एक सेकंड, क्या गिरा है। Next GDR, global deposit receipt. अब ये ग्लोबल डिपॉजिट रिसीट क्या होता है? Means an instrument in form of deposit receipt by whatever name called by, uh, cre-, created by the foreign depository outside India and authorized by the company making issue such deposit in India. अब ये ग्लोबल डिपॉजिट रिसीट क्या होता है भाई? ग्लोबल डिपॉजिट रिसीट का मतलब हो गया आपका, हमारी इंडिया, हमको इंडिया में एक कंपनी है जिसको फॉरेन से पैसा उठाना है, ठीक है। हम क्या किए, डायरेक्ट फॉरेन मार्केट को एक्सेस करेंगे तो बहुत सारे Compliance आ जाएंगे, तो थोड़ा सा ईजी तरीका लेके आए। क्या लेके आए? जीडीआर का तरीका, कॉन्सेप्ट क्या होता है, हमारी कंपनी यहाँ पे, हम अपने, अपने कंट्री के, अपने कंट्री के इजी एग्जांपल देते हैं, अपने कंट्री के किसी बैंक के पास जाएंगे। अब जब जीडीआर का चैप्टर डिस्कस करेंगे तो उसमें डिटेल में जाएंगे यार, अभी यहाँ पे थोड़ा सा समझ लो कॉन्सेप्ट। अपने कंट्री के एक बैंक के पास जाएंगे, बोलेंगे एक काम करो, ये लो मेरा एक लाख शेयर, ठीक है, इस एक लाख शेयर के बदले में हमको फॉरेन से पैसा उठाना है। तो हम एसबीआई के पास जाके, मान लो एग्जांपल दे रहे हैं, हम एसबीआई के पास जाके बोले, डोमेस्टिक कस्टोडियन बोलते हैं उसको, हम एसबीआई के पास जाके बोले कि सर ये लो एक लाख शेयर्स, ठीक है, आप ना हमको फॉरेन में पैसा उठाना है। अब ये एसबीआई बैंक ना फॉरेन के किसी बैंक को पकड़ेगा, ठीक है, ओवरसीज ओवरसीज बैंक है, फॉरेन के किसी बैंक को पकड़ेगा। अब वो फॉरेन का बैंक क्या करेगा ना, इस इंडियन बैंक से कंफर्मेशन लेगा कि हाँ तुम्हारे पास शेयर्स हैं, ये बोलेगा तुम्हारे पास शेयर्स हैं, ये बोलेगा हाँ है, ठीक है। ये जैसे ही कंफर्मेशन दे दिया, ये क्या करेगा, लोगों से पैसा उठाएगा और एक रिसीट दे देगा अपने हाथ से लिख के, ठीक है, और ये पैसा उठा के इसको दे देगा।
ओके, इसके पास कुछ नहीं है, इसके पास सिर्फ एग्रीमेंट है। इसके पास क्या है, पैसा आ गया। इसके पास क्या आ गया, शेयर्स आ गया। ये शेयर्स चुपचाप अपने पास लेके बैठा रहेगा, कुछ नहीं करेगा उस शेयर्स को, ना किसी को देगा, ठीक है। जब वापस देना होगा तो यही शेयर्स ये हटाएगा और इस पैसा को वापस करते चला जाएगा। ओके, दैट इज हमारा ग्लोबल डिपॉजिट रिसीट का कॉन्सेप्ट आता है ये। गवर्नमेंट कंपनी का मतलब, गवर्नमेंट कंपनी का मतलब जहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट या state government, central government plus state government मिलकर कितना होल्ड करिए, 51% से ज़्यादा होल्ड करिए किसी भी कंपनी में, इज कॉल्ड वोटिंग पावर को भी अगर कंट्रोल, वोटिंग पावर भी उनके पास है अगर, या फिर शेयर, ऑब्वियस सी बात है अगर इक्विटी होल्ड करेंगे तो वोटिंग पावर आ ही जाएगा, तो उनके पास उसको क्या बोलेंगे हम लोग, गवर्नमेंट कंपनी, ठीक है। अब देखो होल्डिंग कंपनी का मतलब क्या, one or more company means the company in which such company are subsidiary company. वो कंपनी, अब छोटी वाली कंपनी के बड़े वाले भैया को बोलते हैं हम लोग होल्डिंग कंपनी, सिंपल। मतलब जिस बड़ी कंपनी जिसका भी 51% से ज़्यादा होल्ड कर ले रही है शेयर्स, वो हो जाएगी छोटी वाली सब्सिडरी बन जाएगी, जो होल्ड कर रहा है वो बन जाएगा holding company. Independent director section 149 sub section 6 के अंदर उसका क्राइटेरिया दिया गया है, जिस क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करने के बाद जाके आप इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बन पाओगे। अब क्या है ये चीज़ के बारे में ऑलरेडी वीडियो अपलोड है, क्लिक मार के देख लेना। Indian deposit receipt and in, in, um, and any instrument in form of deposit receipt created by the domestic depository in India and authorized by the company incorporated outside India making such issue of deposit receipts. थोड़ा सा चेंजेस इसको उस वीडियो में अच्छे से देखेंगे। की मैनेजर पर्सन नहीं, नहीं इधर कुछ काम का नहीं है, छोड़ दे, छोड़ दो। लिस्टेड कंपनी मतलब जो भी रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट हो रही है, ठीक है। अच्छा, कुछ कुछ सिक्योरिटीज, कुछ कुछ चीज़ को हम लोग एक्सटेंड भी कर दिया, मतलब अगर, आ, sebi के प्रोविजन से बचाने के लिए, sebi के Compliance से बचाने के लिए कुछ कुछ क्लास ऑफ सिक्योरिटीज़ को हम लोग ऐसा बोल दे रहे हैं कि ये सिक्योरिटीज़ अब अगर आप लिस्ट करवा रहे हो तो भी आप लिस्टेड कंपनी नहीं माने जाओगे, ताकि आपको sebi के, अ, जो टफ Compliance है वो ना करना पड़े, ठीक है। मैनेजिंग डायरेक्टर, एमडी का मतलब होता है जिसके पास एक स्पेसिफिक पावर दिया जाता है। देखो बाई वर्चू ऑफ आर्टिकल हमको पावर दे रहा है, ठीक है। रेजोल्यूशन पास करने के लिए इन जनरल मीटिंग में डेडलॉक समझते हो, 51% से हम लोग का ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास होता है, लेकिन क्या होगा अगर 50% हाँ और 50% ना हो जाए तो, तो अगर 50% हाँ 50% ना हो जा रहा तो डेडलॉक क्रिएट हो गया। तो इस टाइम पे मैनेजिंग डायरेक्टर के पास एक, एक एक्स्ट्रा रेजोल्यूशन वोटिंग पावर होता है कि वो उस डेडलॉक को तोड़ सके, ठीक है। चेयरमैन के पास बेसिकली वो पावर होता है, वो उस डेडलॉक को तोड़ सके, ठीक है। एंड मैं एमडी के पास क्या substantial power is the most important power, just because he is a director as well as a managing director he has some substantial power. इसी सब्सटेंशियल पावर के बेसिस पे इसको हम लोग मैनेजिंग डायरेक्टर बोलते हैं। तो जब भी मैनेजिंग डायरेक्टर क्या होता है अगर कोई पूछे ना तो बोल देना भैया जिसके पास सब्सटेंशियल पावर हो, ओके।
अब मेंबर कौन होता है, मेंबर कौन होता है, मेंबर का डेफिनेशन आप एक बार देख सकते हो, कोई खास है नहीं। अच्छा, नेटवर्थ का क्या मतलब होता है? नेटवर्थ मतलब paid up share capital plus reserve plus security premium, ठीक है, प्लस पीएल का बैलेंस। आफ्टर डिडक्टिंग क्या क्या, एक्यूमुलेटेड लॉस को घटा दो, डिफर्ड एक्सपेंडिचर को घटा दो जो होने वाले हैं, मिसलेनियस एक्सपेंडिचर को राइट ऑफ कर लो, ठीक है, अ, जो भी आपका बैलेंस शीट में। उसके बाद जो आएगा उसको हम लोग बोलेंगे, हम लोग डेप्रिसिएशन वगैरह को एडजस्ट कर लो। उसके बाद जो आएगा उसको हम लोग बोलते हैं कंपनी का नेटवर्थ। क्लियर। अच्छा, के एम पी का मतलब क्या है यहाँ पे? नहीं, ये वाला तो हो ही गया सर। ऑफिसर इन डिफॉल्ट कौन होता है? ऑफिसर इन डिफॉल्ट का मतलब वो ऑफिसर जिसका हमेशा गलती मानेंगे। किसका? होल टाइम डायरेक्टर, क्योंकि वो कंपनी में डे टू डे एक्टिविटी के अंदर पार्टिसिपेट करता है। अब जब डे टू डे एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करता है तो उसका गड़बड़ी होगा ही मानेंगे। की मैनेजर पर्सन, अगर के एम पी नहीं है, मान लो सी एस नहीं है, तो के एम पी कौन होगा? वो कोई, कोई दिक्कत नहीं, फिर जो उसको वो डेजिग्नेट करते हैं वही के एम पी माना जाएगा। लिक्विडेटर वगैरह का डेफिनेशन आई बी सी के अंदर पढ़ने मिलेगा, सेम चीज़। One person company means the company has only one member. अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, one person company means the company has only one person as a member. Word member is very important because एक वन पर्सन कंपनी में एक से ज़्यादा डायरेक्टर आप रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेंबर सिर्फ एक होगा, समझे? मतलब सारा शेयर्स एक ही इंसान के पास होगा, लेकिन उसके पास डायरेक्टर एक से ज़्यादा हो सकता है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? कुछ छोड़ा हूँ मैं ना, चलो इधर का कुछ काम का नहीं है। Private company means a company, ये वाला अच्छा है। Private company, Public कंपनी यहाँ पे क्या पहले पी यू बी, अच्छा आएगा आगे। Private company means a company having minimum paid up share capital, जो कि हटा दिया गया, omitted as may prescribe and, uh, which by article restrict the right of transfer. Look what is private company, सबसे पह-, पहला क्वेश्चन। तो private company means a company जिसका minimum paid up share capital normally हटाया दिखाया रहा है, बट कितना है अभी भी वही पुराना वाला लिमिट है, paid up share capital 50 crore और वो वाला जो अमाउंट है वो 2 करोड़ वही है फिलहाल, ठीक है, as may prescribe and as which article prescribe कर रहा है। एक्स-, यहाँ पे क्या हो रहा है, मैक्सिमम कितने हो रहे हैं, मैक्सिमम 200 लोग रहते हैं, पहली बात। दूसरी, ये वन पर्सन कंपनी नहीं होनी चाहिए। तीसरी, यहाँ पे राइट टू ट्रांसफ़र, जो शेयर ट्रांसफ़र करने का बात है ना, उसमें थोड़ा रेस्ट्रिक्शन रहता है। ओके, Public कंपनी क्या मतलब क्या होता है, अच्छा ये जो हम लोग मैक्सिमम 200 ठीक है, मैक्स मिनिमम टू और मैक्सिमम टू हंड्रेड मानते हैं ना, मिनिमम टू लोग होने चाहिए, मैक्सिमम टू हंड्रेड लोग होने चाहिए, जिसमें एक्सेप्शंस भी। अगर आप ईसॉप्स एम्प्लॉयमेंट के थ्रू, ईसॉप के थ्रू अगर आप शेयर्स लेके बैठे हो तो वह काउंट नहीं होगा, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट की वजह से बेसिकली अगर हो रहा है तो वो काउंट नहीं होगा। प्रमोटर का मतलब क्या होता है? प्रमोटर का मतलब basically who has been named as a prospectus, जिसका नाम प्रॉस्पेक्टस पे रहता है उसको हम लोग बोलते हैं प्रमोटर। क्या बोलते हैं? प्रमोटर, ठीक है। एंड जो कंपनी के कंट्रोल्स को मैनेज कर रहा है, डे टू डे अफेयर्स को मैनेज कर रहा है, जिसके एडवाइस से बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स काम कर रहा है, इज कॉल्ड प्रमोटर, ठीक है। Subsection two subsection sixty nine, clear. Next prospectus, जिस डॉक्यूमेंट के थ्रू आप क्या कर रहे हो, पैसा उठा रहे हो, आ गया। Public for subscription of the purchase of security, जिस डॉक्यूमेंट के थ्रू आप Public से सिक्योरिटी सब्सक्राइब करने बोल रहे हो, इज कॉल्ड प्रॉस्पेक्टस, क्लियर। अब Public company means a company which is not a private company. अब ये देखो सबसे इजी डेफिनेशन लगाना, Public company means a company which is not a private company. Then इतना बोलने के बाद आपको Private कंपनी का भी डेफिनेशन चिपकाना पड़ेगा साथ साथ में कि Private कंपनी मीन्स कंपनी जिसका पेड अप शेयर कैपिटल इतना और टर्नओवर इतना होगा, ठीक है, जिसको गवर्नमेंट एक्सीड कर सकता है बाद में फ्यूचर डेट में सौ करोड़ दो सौ करोड़ तक जा सकता है। Restrict right of right to share, right to transfer its shares, ठीक है, except is not a One-Person Company होना चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पे टू हंड्रेड मेंबर ही हो सकते हैं। टू हंड्रेड काउंट करते समय हम लोग यहाँ पे जो लोग एम्प्लॉयमेंट की वजह से मिला हुआ है, जो पुराने एम्प्लॉयमेंट में थे उनके पास शेयर्स है, उनको हम लोग कंसिडर नहीं करते हैं। एंड इसके साथ साथ एक पॉइंट और, अगर कोई दो लोग एक साथ, दो इंसान एक ही शेयर होल्ड करके रखा हुआ है ना, तो उसको हम लोग एक शेयर मानेंगे, सिंगल मेंबर मानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कहाँ है, Public फाइनेंस इंस्टीट्यूट के अंदर पीएफआई हम लोग बोलते हैं। पीएफआई के अंदर क्या होता है, देखो अब सारे बड़े बड़े लोग के नाम आ रहे हैं, एलआईसी आ गया, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कंपनी आ गया, आईडीएफसी जिसको बोलते हैं हम लोग का, ठीक है। सब देखो यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया, सब बड़े बड़े लोग हैं, ठीक है। रिलेटिव का डेफिनेशन यहाँ पे दिया हुआ है। रिलेटिव का मतलब क्या होता है, means relative means one who is related to another if they are a member of H U F, Hindu undivided family, they are husband and wife है। अगर एक ही एच यू एफ के अंदर आप हैं, एक ही H U F Hindu undivided family के अंदर, तो आप रिलेटिव होंगे, ऑब्वियस सी बात है। हस्बैंड वाइफ आपस में रिलेटिव होंगे, ठीक है। One person is related to another as may prescribe. अब ये प्रिस्क्राइब देख लेते हैं। अब देखो पूरा डेफिनेशन दिख गया।
फादर आ गया रिलेटिव में आ गए, मदर आ गई रिलेटिव में आ गई, ठीक है, mother include step mothers, son आ गया, सन के अंदर स्टेप सन भी आता है, सन की वाइफ, डॉटर, डॉटर के हस्बैंड भी आ जाएगा, भाई आ जाएगा, भाई के अंदर इंक्लूड स्टेप ब्रदर आ जाएगी, सिस्टर आ जाएगी, इंक्लूड स्टेप सिस्टर। तो ये सारे लोग क्या होते हैं, रिलेटिव के अंदर आते हैं। मतलब आगे जाके ना बहुत जगह ऐसा डेफिनेशन मिलेगा हम लोग को कि relative, director and his relative, K M P and his relative, बस इतना वर्ड रहेगा। Okay, director and his relative, तो ये रिलेटिव का एक्चुअल मतलब क्या बना, ये मतलब बना यहाँ से। रिलेटिव का मतलब जो अगर उसका सन है, डॉटर है, ये लोग अगर हैं तो वो उसके रिलेटिव कहे जाएँगे। रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन में भी ये आता है और ऑडिटर को अपॉइंट करते समय भी आता है। तुम्हारा जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का क्राइटेरिया भी देखते समय रिलेटिव का डेफिनेशन वही यूज़ होता है, ठीक है। 184 में भी आता है ये डेफिनेशन रिलेटिव का पॉइंट। तो ये रिलेटिव वर्ड जो है 185 में भी रिलेटिव वर्ड है। तो ये रिलेटिव वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इस वर्ड का मतलब क्या होता है, देखो यहाँ पे ये दिख गया हमको, ठीक है। नेक्स्ट जाएँगे, स्मॉल कंपनी, इसका डेफिनेशन दिया हुआ है, देखो स्मॉल कंपनी का definition. Small company means a company other than a public company, जो Public कंपनी नहीं है पहली बात, ठीक है, जिसका paid up share capital 50 lakh, ठीक है, एज में प्रेस्क्राइब एंड 10 करोड़ से ज़्यादा अभी भी नहीं है, जिसका टर्नओवर 10 करोड़ से कम है। अभी हम लोग paid up share capital private company, small company, private company और Public कंपनी तीनों को एक साथ देखेंगे। Private स्मॉल कंपनी का मतलब जिसका पेड अप कैपिटल 50 लाख से कम, टर्नओवर 10 करोड़ से कम है, एंड टर्नओवर, ये तो टर्नओवर 2 करोड़ रुपीस दे दिया गया, लेकिन एंड क्या बोला, होल्डिंग कंपनी नहीं होनी चाहिए, अब किसी की किसी होल्डिंग की सब्सिडरी नहीं होनी चाहिए आप, ठीक है। कंपनी सेक्शन 8 कंपनी नहीं होनी चाहिए या फिर कंपनी किसी स्पेसिफिक एक्ट के अंदर नहीं होनी चाहिए, देन हम लोग मानेंगे कि आप स्मॉल कंपनी हो, ठीक है। और Private कंपनी का डेफिनेशन क्या था, Private कंपनी का डेफिनेशन था कि मैक्सिमम 200 मेंबर होंगे आपके पास, आप शेयर ट्रांसफर में रेस्ट्रिक्शन लगा के रखोगे, इतना आसानी से आपका शेयर ट्रांसफर नहीं हो सकता है। And the last one was 200 member, यहाँ पे पॉइंट बोला था ना 200, और यहाँ पे पेड अप शेयर कैपिटल जो मिनिमम नंबर मिनिमम नंबर प्रेस्क्राइब किया तो हटा दिया गया अमेंडमेंट के बाद से। वेट दिखा रहा हूँ कौन सा अमेंडमेंट है, 2015 के अमेंडमेंट के बाद ही हटा दिया गया था। ओके, सो नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। होल्डिंग कंपनी हो गया ना, होल्डिंग सब्सिडरी मेमोरेंडम, नहीं इधर नहीं हुआ है, चलो पी के पास थे। फॉरेन कंपनी के बारे में डिस्कस कर लिया है हमने, मैनेजिंग मैनेज होल टाइम कैंपी ये सब डिस्कस हो चुका है आई थिंक आपका। नेक्स्ट इज पीएफआई के बारे में बताया अभी ना, चलो अच्छी बात है, राइट, ये हम लोग डिस्कस कर रहे थे अभी, कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट पहुँच रहे हैं अभी हम लोग, अगला एड्रेस कौन सा होने वाला है, होल टाइम डायरेक्टर का मतलब क्या है, जो होल टाइम एम्प्लॉयमेंट के अंदर आता है, it's called whole time director. और इसके अलावा और कुछ नहीं है, द वर्ड एक्सप्रेशन बस लास्ट सिक्योरिटी कॉन्ट्रैक्ट हो गया। यहीं तक हमारा वोटिंग राइट का मतलब क्या था, मेंबर ऑफ कंपनी जिसके पास वोट करने का राइट है पोस्टल बैलेट के थ्रू जैसे भी, तो उसको हम लोग बोलते हैं वोटिंग राइट। अच्छा, unlimited company is a very important company, और एक इलीगल एसोसिएशन नहीं बताया अभी तक। Unlimited company means a company not having any limit on its liability to its member. अब अनलिमिटेड कंपनी का मतलब हो गया कोई एक ऐसी कंपनी जिसके पास कोई लिमिट ही नहीं है। अब क्या लिमिट नहीं है तो क्या वो पूरा का पूरा सब कुछ उसका मतलब जो मन करेगा जितना भी लाइबिलिटी आएगा सब उसको पे करना पड़ेगा क्या? नहीं। अनलिमिटेड कंपनी का मतलब कंपनी का जो लाइबिलिटी है ना वो अनलिमिटेड है टुवर्ड्स लिक्विडेशन। मतलब जब कंपनी लिक्विडेशन में जाएगा तब उसकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड हो जाएगी, तब लिक्विडेशन का जो भी खर्चा वगैरह सब कुछ उसको देना पड़ेगा। दैट इज उसका लाइबिलिटी को बोलते हैं हम लोग अनलिमिटेड लाइबिलिटी। इसी वर्ड का मतलब होता है अनलिमिटेड लाइबिलिटी। अब आप लोग क्या समझते हो कि भाई अनलिमिटेड लाइबिलिटी मतलब कंपनी का जो लाइबिलिटी है सब उसी का लाइबिलिटी है। अगर सारा लाइबिलिटी उसी का है तो भैया वो ये लाइबिलिटी क्रिएट क्यों करेगा, वो कंपनी बनाएगा ही क्यों, वो पार्टनरशिप फर्म ना खोले, ठीक है। नेक्स्ट आता है इलीगल एसोसिएशन। इलीगल एसोसिएशन का मतलब क्या होता है एग्जैक्टली कोई बता सकता है? इलीगल एसोसिएशन का मतलब इफ मोर देन 50% कोई भी बिजनेस एंड प्रोफेशन कंटिन्यू कर रहा है तो हम लोग उसको बोलते हैं इलीगल एसोसिएशन। ये यहाँ पे हमको दिखा नहीं वैसे, अच्छा देख लेते हैं। आ, तीन ही है, नहीं नहीं दिखा, छोड़ दो। इलीगल एसोसिएशन का मतलब इफ मोर देन 50, अगर 50 लोग से ज़्यादा कोई बिजनेस कर रहा है बिना रजिस्टर्ड हुए, then it is called illegal association के रूप में माना जाता है। उनको किसी ना किसी फॉर्म में रजिस्टर करना पड़ेगा। लेकिन अगर वो एच यू एफ है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है, तो वो 65 मेंबर्स तक रह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। उसके ऊपर जा रहा है तो भैया उनको किसी ना किसी एक्ट के अंदर रजिस्टर होना ही पड़ेगा। अगर रजिस्टर नहीं होते तो इलीगल एसोसिएशन माना जाएगा एंड फिर प्रॉब्लम है, पेनल्टी फेनल्टी बहुत कुछ लगेगा। तो हम लोग पूरा का पूरा सेक्शन 2 जो हमारा डेफिनेशन क्लॉज था पूरा का पूरा डिस्कस कर चुके हैं, जिसके अंदर हमने सारा कुछ डिस्कस किया, मैनेजिंग डायरेक्टर के बारे में डिस्कस किया जिसके पास हमारा सब्सटेंशियल पावर है, चेयरपर्सन के बारे में डिस्कस किया जो हमारे डेडलॉक को दूर करता है। बेसिकली कभी-कभी एमडी चेयरमैन चेयरपर्सन बन जाता है, अगर रहता है तो ठीक है भाई, उसके पास भी डेडलॉक की पावर है, डेडलॉक को दूर कर सकता है। अब डेडलॉक कैसे दूर करेगा वो, उसके पास एक वोट एक्स्ट्रा होता है। एक गंदा क्वेश्चन बनता है कि क्या स्पेशल रेजोल्यूशन अपने चेयरमैन अपने डेडलॉक वाले वोट से जो एक्स्ट्रा उसके पास वोट है क्या उससे वो उस स्पेशल रेजोल्यूशन पास करवा सकता है? तो आंसर होता है नहीं, क्योंकि स्पेशल रेजोल्यूशन के लिए कितना चाहिए वोटिंग, 75% वोट इन फेवर। और ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन के लिए क्या चाहिए, मेजॉरिटी, मतलब 51% से ज़्यादा अगर आपको वोट इन फेवर मिल गया तो वो क्या हो गया, रेजोल्यूशन पास हो गया। 51% that is ordinary resolution. Special resolution is called fifty, uh, seventy five percent से ज़्यादा अगर रेजोल्यूशन पास करवाना होगा तो हम लोग बोलते हैं स्पे-, अ, अ, स्पेशल रेजोल्यूशन। एक आता है इंट्रेंचमेंट क्लॉज। एंट्रेंचमेंट क्लॉज यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है कहीं भी। इंट्रेंचमेंट क्लॉज हम लोग जब जाएंगे आर्टिकल्स के अंदर पहुँचेंगे ना तो वहाँ पे इंट्रेंचमेंट क्लॉज मिलेगा। इसका मतलब होता है कि कंपनी अपने आर्टिकल में ही लिख देगी कि कुछ कुछ स्पेसिफिक पर्पस के लिए, like for take over code, अगर कोई हम कंपनी हमारे शेयर्स को खरीदना चाहती है तो हमारे कंपनी के 95% शेयर का अप्रूवल चाहिए होगा। तो अब ये इंट्रेंचमेंट क्लॉज के अंदर ना हम लोग कुछ एक्स्ट्रा बहुत टफ कंडीशन मांग लेते हैं कि इत-, इस सिर्फ इस पर्पस के लिए इतना वोटिंग चाहिए, ठीक है। या फिर हमारे आर्टिकल के ऑथोराइज कैपिटल को इंक्रीज करने के लिए हमको से-, 95% वोटिंग या फिर 90% वोटिंग वोट इन फेवर चाहिए। तो जैसे ये क्लॉज डाल दिया ना, अब इतना आसान नहीं है इसको चेंज करना, क्योंकि 90% लोग का हाँ भी तो होना चाहिए, राइट। तो that is called entrenchment clause. तो ये भी मैंने एक्सप्लेन कर दिया, जो जो मेरे को एक्स्ट्रा दिखा याद आया। I think अब मैंने डेफिनेशन क्लॉज पूरा कंप्लीट कर दिया है, मीन्स जितने इंपॉर्टेंट थे उतने तो क्लियर कर ही दिया है। अब इसके अंदर वैसे बहुत बकवास भी है, बहुत बेकार भी है, कुछ कुछ काम के ही नहीं है, तो उनको मैंने कंसिडर नहीं किया। फिर भी शायद एक दो छूट गए हों, तो एक काम करना, आप कमेंट सेक्शन में जाकर लिख देना ये वाला ये वाला छूट गया है, ठीक है। चलो I think सारा कंप्लीट हो गया विद डेफ विद ये सारा अमेंडमेंट का प्रोविजन है, क्या क्या अमेंडमेंट आ चुका है आज तक के डेट में वही लिखा रहता है यहाँ पे, ठीक है। और ये जो भी अपने पढ़ा है सारा कुछ लेटेस्ट पढ़ा है, सारा कुछ अमेंडमेंट अमेंडेड पढ़ा है आज के डेट पे। आज का डेट क्या है, twenty, thirtieth January two thousand twenty one, thirtieth January two thousand twenty one को ये सारे अमेंडेड है, मतलब इसके आगे कुछ भी नहीं है, ठीक है। आगे का जो अमेंडमेंट आएगा वो मैं अपने आप बता दूंगा आपको। सो, आज के वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। अब अगले वीडियो में अगला कुछ डिस्कस करेंगे। I think company act का मैंने सारा ही वीडियो बता दिया, अब तो कुछ बचा ही नहीं है, दो चार सेक्शन बचे हैं वो अब देख लेंगे, बाकी सब तो हो गया है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।